Hello, welcome back again to the Giver Architects. और आप ये जो walkthrough देख रहे हैं इस रेसिडेंस का फ्रंट है 55 फीट और जो इसकी डेप्थ है वो है 70 फीट। तो 55 बाई 70 का ये प्लाट है। इसका जो मेन एंट्रेंस है वो हमने लेफ्ट साइड से लिया है। मेन एंट्रेंस के बाद आपको डायरेक्टली पार्किंग एरिया मिल जाता है, ठीक है। देन पार्किंग एरिया के बाद हम बात करेंगे इसकी एलिवेशन की। जो इसके एलिवेशन में हमने मेनली यूज़ किया है वो वाइट कलर, वुडन और ग्लास का यूज़ हुआ है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि wooden tile, glass and white colour तीनों एलिमेंट्स का ज़्यादातर इसमें यूज़ है, ठीक है। देन अब बात करेंगे इसकी सराउंडिंग्स की। राइट साइड में आपको मिल जाता है लैंडस्केपिंग स्पेस और उसके बाद आपको मिल जाता है यहाँ पे एक स्विमिंग पूल, ठीक है। ये ब्लू कलर टाइल से जो है इसमें यूज़, इसका यूज़ किया है इसमें ब्लू कलर टाइल का। एंड देन जो इसका राइट साइड का एलिवेशन है उसकी बात करते हैं तो इसमें पिलर्स आ जाएंगे राइट साइड में, वो आपका वेरांदा स्पेस बन जाएगा और ऊपर में आपका वुडन टाइल और नॉर्मल स्टोन का यूज़ किया गया है, ठीक है। जो इसमें ओपनिंग है वो फिक्स विंडो की दे रखी है, आप इसे चाहें तो ओपनेबल भी बना सकते हैं, ठीक है। देन अब बात करेंगे हम इसकी सराउंडिंग्स की, क्योंकि चारों तरफ से ही ओपन है तो राइट साइड में भी इसमें जो है ओपन स्पेस आपको मिल जाता है और बैक साइड में भी इसमें 5 फीट आपको ओपन स्पेस मिल जाता है, ठीक है। और एक एंट्रेंस जो है फ्रंट पे तो है ही, एक इसमें रियर में भी एंट्रेंस रखा है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये वाला जो एंट्रेंस है वो रियर साइड से है, आप अगर डायरेक्टली रियर साइड में जाना चाहते हैं तो एक एंट्रेंस आपको अवेलेबल है, ओके। वेंटिलेशन के लिए इस तरीके से ग्लेजिंग का यूज़ किया गया है। राइट साइड में आपको 5 फीट ओपन मिल जाएगा, जिससे आपको जो है वेंटिलेशन प्रॉपरली ग्लास के थ्रू मिलता है, क्लियर। देन ये सराउंडिंग हो गई है, एलिवेशन मैंने आपको बता दिया है। अब बात करेंगे हम इसके इंटीरियर की। तो 4 स्टेप के बाद आपको मिल जाता है इसमें मेन डोर, और मेन डोर से आपको एक्सेस मिलता है फर्स्टली लॉबी में। और लॉबी में आप देख सकते हैं राइट वॉल पर हमने पेंटिंग्स यूज़ की हैं और लेफ्ट साइड में आपको मिल जाएगा ड्राइंग रूम, जो कि सेमी ओपन ड्राइंग रूम है। राइट साइड में जो है आपकी एलसीडी यूनिट आ जाएगी, लेफ्ट वॉल पर आपकी जो है एल शेप में सोफ़ा यूनिट आ जाएगी। और जो इसका पार्टीशन है वो आप देखें तो वुडन प्लैंक से इसका पार्टीशन किया गया है और फ्रंट में इसकी ग्लेजिंग यूज़ है, ठीक है। काफ़ी मॉडर्न जो है ये निकल के आ रहा है एलिवेशन और इंटीरियर भी।
देन लॉबी में ये हमारा डाइनिंग एरिया और ये रहेगा किचन एरिया, ठीक है। कुछ सिटिंग यहाँ पे भी दी गई है एल शेप में। एक सीन हम आपको इसका दिखाते, किचन का दिखा देते हैं, ठीक है। नीचे कैबिनेट्स आ जाएंगे वुडन में और ऊपर आपकी चिमनी आ जाएगी ये, ठीक है, हुड। और बैक वॉल में आप जो है टाइल लगा सकते हैं, ठीक है। बाकी इसमें आप जो कलर कॉम्बिनेशन है वो अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, ये एक आइडिया है, आप ये भी रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपका रेफ्रिजरेटर आ जाएगा और कुछ यहाँ पे शेल्फ्स आ जाएंगी। रियर साइड के लिए स्लाइडिंग आपका डोर और ये काउंटर टॉप, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है ये डाइनिंग एरिया। किचन के जस्ट फ्रंट में आपका डाइनिंग एरिया आ जाएगा। ये एट सीटर आपका डाइनिंग एरिया रहेगा और वेंटिलेशन आपको ग्लेजिंग के थ्रू मिल रहा है। और ये रहेगी आपकी staircase for first floor. First floor पर जो है एक बेडरूम दिया गया है और टॉयलेट और लॉबी एरिया, ठीक है। आप फर्स्ट फ्लोर पर जैसे ही आते हैं तो लेफ़्ट साइड में आपको जो है मिल जाता है लॉबी एरिया, ठीक है। ये आपका लॉबी एरिया रहेगा। आप यहाँ पे सोफाज भी मतलब सीटिंग बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे एरिया एनफ है, ठीक है। बाकी आप पे डिपेंड करता है आप किस तरीके की सीटिंग चाहते हैं। और राइट साइड में आपको मिल जाता है एक बेडरूम। इस बेडरूम में भी प्रॉपर वेंटिलेशन है, बल्कि वेंटिलेशन तो इसमें हर ही जगह है क्योंकि चारों तरफ से जो है ओपन है। यहाँ पे आप पार्टीशन भी कर सकते हैं, ये मेज़नाइन फ्लोर हो जाएगा। पार्टीशन चाहें तो आप इस स्टेयर केस को सेपरेट भी कर सकते हैं। इसी स्टेयर केस से आपको जो है ऊपर के मेज़नाइन फ्लोर का जो हमारा बेडरूम है उसमें आपको एक्सेस मिल जाएगा, लाइक दिस। ये हो जाएगा ऊपर का आपका बेडरूम। ओके, तो इसी बेडरूम से आपको एक्सेस मिलता है टेरेस में। पर अभी हम नीचे जाते हैं और नीचे से हमें एक टॉयलेट आपको दिखानी है और जो है अदर स्पेसेस, ठीक है। आप चाहें तो इसको स्टेयरकेस को पर्सनल कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आपका पार्टीशन आ जाएगा स्टेयरकेस के साथ, ये रूम से अटैच नहीं रहेगी। ये मेज़नाइन फ्लोर है तो कर रखी है, ठीक है। और आप अगर चाहें तो इसमें एक और भी स्टेयरकेस दे सकते हैं, ठीक है, प्राइवेसी के लिए। तो यहाँ पे ओपनिंग जो मिलती है ये आपको मिलती है बाथरूम के लिए, ठीक है। इस कॉर्नर में आपका बाथिंग एरिया आ जाएगा, शेल्फ आ जाएंगी आपके यहाँ पर, ठीक है। और ये आपका बेसिन एरिया आ जाएगा।
एंड वेंटिलेशन, और मतलब इसमें आपको यह बड़ा बाथरूम मिलता है, ठीक है। देन वापस आते हैं और अब हम चलते हैं इसकी लॉबी एरिया में। यहाँ से देखिए आपको जो व्यू आता है बढ़िया आता है, ठीक है। देन टेरेस की बात करते हैं तो अगेन चलते हैं टेरेस पर। जैसा कि मैंने आपको कहा है, आप इसमें एक सेकंड स्टेयर केस भी प्रोवाइड कर सकते हैं और इसमें जो आप स्टील के जो है रोड्स देख रहे हैं, यहाँ से आप पार्टीशन भी कर सकते हैं, यहाँ से आपका सेपरेट हो जाएगा स्टेयर केस, ठीक है। और फ्रंट में आपको डोर मिलता है, ये मिलता है आपको टेरेस के लिए, ठीक है। आप पे टेरेस पे टेरेस गार्डनिंग भी कर सकते हैं और सिटिंग एरिया बना सकते हैं, क्लियर। ये हमारा rear view, left view and again this is the front view. Okay, तो इस तरीके के आप डिज़ाइन बनवाना चाहें तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं giver architects पर। और बाकी आपकी अगर कोई रिक्वायरमेंट्स हैं floor planning, design, electrical, plumbing की, तो वो भी आप हमसे करवा सकते हैं। And thanks for watching. Now take care and bye bye.